इसका फाइदा यह है कि यह विटामिन D की कमी की रिकवरी बहुत जल्दी करता है जब आप एक शौट ही लेंगे उसके बाद ही आपको इसका फाइदा दिखना शुरू हो जाएगा Hello friends, welcome back, दोस्तो स्वागत है आपका एक बार फिट से Nutrition 99 में दोस्तो यह है मेरे पास विटामिन D का Oral Solution का एक शौट यानकि एक बार में ही लेना है और यह क्यों इस्तेमाल करना है, किसे इसकी जुर्थ है इसके बार में हम पूरी जानकारी देंगे आपको तो वीडियो को एंड तक जूर देखें दोस्तो विटामिन D3 विटामिन D3 एक बहुत ही important विटामिन है बहुत से लोगों को इस विटामिन की कमी हो जाती है और उन्हें पता नहीं चलता क्योंकि विटामिन D की कमी का पता लगाते लगाते 6 वहीने भी बीच सकते हैं दोस्तो विटामिन D की कमी होती क्यों है और किन लोगों को होती है ये पहले बात कर लेते हैं दोस्तो विटामिन D की कमी उन लोगों को होती है जो लोग धूप में नहीं जाते नाइट शिफ्ट में काम करते हैं और दिन को सोते रहते हैं या फिर उनकी डाइट में विटाम फील होने लगता है, इसके इलावा आपका पेट में गडबरी हो जाती है, मेटाबलिजम सही नहीं रहता, तो ओटो इम्यून की डिसीज हो सकती है, यानकि कहीं दाड़ी में आपके कहीं कहीं बाल जढ सकते हैं, जिसे ओटो इम्यून डिसीज कहा जाता है, वो भी विटामिन विटामिन D3 की कमी से होता है सिर के बाल पतले हो सकते हैं जड़ सकते हैं ज्यादा और ये भी विटामिन D की कमी से है यानकि एक विटामिन D3 की कमी और कितने ज्यादा नुकसान आपको झेलने पड़ सकते हैं और हम समझते हैं कि ये सिर्फ हमें कोई और कमी से ही हो रहा है ल अगर आपकी विटामिन D कम निकलता है तो आप इस solution का इस्तेमाल कर सकते हैं उसकी recovery के लिए ये है एक विटामिन D3 का short अगर आपको विटामिन D 50% से भी कम है आपकी body में तो आप इसका use कर सकते हैं ये है 60,000 IU का Dr. Morpen का और भी कई companies का मिल जाता है बाजार में 80 रुपए इसकी MRP है तकरीबन और 70 रुपए तक आसानी से आपको मिल जाएगा आप इसकी पूरी डिब्बी ले आएए एक डिब्बी में 4 हो सकते हैं जो कि आपने 10 दिन के gap में या फिर एक हफ़ते के gap में लेने है इसका फाइदा ये है कि ये विटामिन D की कमी की recovery बहुत जल्दी करता है जब आप एक short ही लेंगे उसके बाद ही आपको इसका फाइदा दिखना शुरू हो जाएगा आपकी हड़ियों में दर्द कम हो जाएगा बाल भी अच्छी हो जाएगे स्किन भी अच्छी होनी शु बहुत weakness feel करते हैं तो आप full body test करवाईए vitamin D3 जुरू test करवाईए इसका test अलग से होगा और अगर vitamin D3 कम निकलता है तो आप ये solution इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि ये काफी effective है इसे लेना कब है आप इसे दोपहर को लीजिए खाना खाने के बाद और 10 दिन के gap के बाद लेना ह है तो इस तरह के आपने regular नहीं लेने चार से पांच शॉर्ट लेने हैं ताकि body में vitamin D ज्यादा भी न हो जाए अगर ज्यादा हो जाए तो वह toxin हो सकता है यानकी नुकसान दे हो सकता है तो दोस्तों ये सब था vitamin D3 के बारे में तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है झाल